Hello students, how are you? आप लोग कैसे हैं? Welcome back to another video of class two of SST subject. Today I am going over a brief tutorial of your fifth lesson in SST, kinds of houses, यानी घरों के प्रकार। Our houses means हमारे घर। We all need a place to live. हम सभी को रहने के लिए घर की आवश्यकता होती है। A house is a place where live and feel safe. हमारा घर वह स्थान होता है जहां हम आराम से रहते हैं और अपने आप को सुरक्षित महसूस करते हैं। A house protect us from heat, cold, rain, storm, thieves and wild animals. एक घर हमें गर्मी से, ठंड से, बारिश से, तूफान से, चोरों से और जंगली जानवरों से भी बचाता है। We feel safe in our house. हम अपने घर में अपने आप को सुरक्षित महसूस करते हैं, इसलिए सभी मनुष्य घर में रहते हैं। And the kinds of houses यानी घरों के प्रकार। घर कई प्रकार के होते हैं। They are mainly कच्चा हाउस एंड पक्का हाउस, जिन घरों में हम रहते हैं। एंड what is कच्चा हाउस? कच्चा house is made up of wood, mud, straw, clay and bamboo. कच्चा घर या कच्चे मकान लकड़ी, मिट्टी, पुआल और कीचड़ आदि को मिलाकर और बांस और लकड़ियों से बनाए जाते हैं। They have sloping roof and not very strong. इनकी छतें बिल्कुल ढाल वाली होती है और ये ज़्यादा मजबूत नहीं होते। मोस्टली फाउंड इन विलेजेस, और ज़्यादातर ये कच्चे घर गांवों में पाए जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल हट, हट यानी झोपड़ी। एंड द नेक्स्ट is पक्का हाउस। दूसरा है पक्के मकान। पक्का house is made up of bricks, cement, iron, stones and wood. पक्के मकान ईंट, सीमेंट, लोहे, पत्थर और लकड़ियों से बनाए जाते हैं। मोस्टली फाउंड इन टाउन्स, और ज़्यादातर पक्के मकान शहरों में मिलते हैं। फॉर एग्जाम्पल बैंगलो यानी बंगला, अपार्टमेंट। अपार्टमेंट में बहुत सारे फ्लैट्स होते हैं और एक अपार्टमेंट में कई परिवार उन फ्लैट्स में निवास करते हैं। बिल्डिंग्स, स्काई स्क्रैपर्स यानी गगनचुंबी इमारतें, बहुत ऊंची ऊंची इमारतें जो दस मंजिलों से अधिक ऊंची होती है उसे स्काई स्क्रैपर्स कहते हैं। And the other kinds of houses, और भी बहुत प्रकार के मकान होते हैं या घर होते हैं, जैसे कारवां। कारवां are houses on wheel. कारवां एक ऐसा मकान होता है जो गाड़ी नुमा होता है और पहियों पर चलता है, उसे हम कहीं भी ले जा सकते हैं। इग्लू, इग्लू बर्फ के मकान को कहते हैं, घर को कहते हैं। Igloo are houses built of ice blocks. Igloo बर्फ के बड़े बड़े टुकड़ों से बनाया गया मकान होता है, जो उन स्थानों पर पाया जाता है जहां चारों ओर से बर्फ ही बर्फ होती है। ऐसे में वहां पर मकान बनाने के लिए आवश्यक सामग्री बहुत मुश्किल से मिलती है, इसलिए वहां बर्फ के घर बनाकर लोग रहते हैं। वह भी वैसे मौसम में जब बहुत ज्यादा ठंड पड़ती है। And the tent, tent are houses made of canvas. Tent ऐसा मकान होता है जो एक मोटे कपड़े कैनवास का बना होता है। They can be move from one place to another. इसे एक स्थान से दूसरे स्थान तक आसानी से ले जाया जा सकता है। जैसे कि अगर किसी कैंप में एनसीसी का कैंप हो या फिर पुलिसमैन का कैंप हो या किसी कारणवश हम पर्यटन करने गए हों या घूमने गए हों, तो वहां अगर कोई मकान नहीं है तो हम टेंट बनाकर वहां रह सकते हैं। And the next is stilt house. Houses built on bamboo poles. वेग मकान जो बांस के ऊंचे ऊंचे पोल्स पर बनाए जाते हैं। They are found on mainly marshy land. ये दलदली जमीन पर बनाए जाते हैं और उन क्षेत्रों में जहां बहुत ज्यादा बाढ़ आती है तो वहां जमीन पर मकान बनाना सुरक्षित नहीं होता, तो वहां बांस के लंबे लंबे खंभे लगाकर उन पर मकान को बनाया जाता है। And next is house boat. House boats are floating houses found in lakes. House boat तैरते हुए मकान होते हैं नावों के ऊपर जो झीलों में पाया जाता है, जैसे हमारे देश में जम्मू कश्मीर में, कश्मीर के झील में और केरल में भी ये पाया जाता है। And the roofs of houses यानी घर की छतें। घर की छतें भी अलग अलग प्रकार की होती है। Some houses have flat roofs. कुछ घरों के छत चपटे होते हैं। They are found in plains and hot places. और ऐसे छत मैदानी भागों में और गर्म स्थानों में ज्यादातर पाए जाते हैं। Some houses have sloping roofs. कुछ घरों की छतें स्लोपिंग यानी ढालदार होती है, ऊपर से नीचे की ओर झुका हुआ। They are found on hilly areas and very cold places which receive snowfall. ये उन स्थानों में पाए जाते हैं जहां पहाड़ी क्षेत्र हो और वहां जाड़े के दिनों में बर्फ गिरती है, ताकि ढालदार छत होने से बर्फ फिसलकर नीचे गिर जाए। And the next, parts of house. Parts of house means घर के अंदर कितने प्रकार के कमरे होते हैं, इनके बारे में अब हम जानेंगे। A house has many rooms as एक घर में कई प्रकार के कमरे होते हैं, जैसे drawing room, bedroom, garden, kitchen, bathroom, living room, study room, toilet आदि। और इस प्रकार आपके घरों में भी बहुत सारे कमरे होते होंगे और उन्हें देखकर आप उनका नाम से पहचान सकते हैं। And what is a good house? एक अच्छा घर कैसा होता है?
A good house should be neat and tidy. एक अच्छा घर बहुत ही साफ सुथरा और व्यवस्थित होता है, यानी कि वहाँ हर सामान उचित जगह पर रखे जाते हैं। A good house is well ventilated. एक अच्छा घर जो होता है उसमें हवा और रोशनी जाने की पर्याप्त सुविधाएं होती हैं। A good house should be comfortable to live. एक अच्छे घर में रहने में बहुत ही आरामदायक होता है। And that's is all about the kinds of houses. Thank you.